Hello everyone, welcome to my channel. आज के video में हम आपको kaftan बनाना बताएंगे जो कि बहुत ही इजी तरीके से बन जाता है। यहाँ पर बनाना बहुत इजी है। मैंने kaftan में लेस लगाने के लिए इस तरह की लेस ले ली है। आपको जो लेस अच्छी लगे वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। कपड़े को हम यहाँ पर फोर पार्ट में रख रहे हैं। ये इस तरह से कपड़े को फोर पार्ट में रखना। kaftan बनाने के लिए हमने यहाँ पर डेढ़ मीटर कपड़ा लिया हुआ है। इसी कपड़े में हम kaftan रेडी करेंगे। इसकी लंबाई हमारे यहाँ पर है थर्टी फोर इंच, यहाँ टू पार्ट में थर्टी फोर है और इसकी विड्थ है यहाँ पर ट्वेंटी वन इंच, ये भी टू पार्ट में है। इस तरह से आप देख लीजिएगा, ये हमने फोर पार्ट रखा है तो टू टू पार्ट की हमें यहाँ पर विड्थ और लेंथ बताई है। अब हम अपना शोल्डर्स ले लेंगे। शोल्डर्स हम यहाँ पर सेवन इंच लेंगे तो सेवन इंच पे यहाँ पर मार्क कर लेंगे। अब आर्महोल्स हम यहाँ पर लेंगे सेवन इंच, सेवन इंच ही आर्महोल्स हम यहाँ पर लेके इसी मार्क को शोल्डर्स तक के यहाँ पर आप मिला देंगे। अब हम अपना बस्ट पार्ट लेंगे। बस्ट का यहाँ पर वन फोर्थ लेंगे। जो भी आपका साइज़ होगा उसका यहाँ पर वन फोर्थ ले लेंगे। हमने टेन इंच ले लिया तो हम टेन इंच पे यहाँ पर मार्क कर लेंगे और ये आर्महोल से हम इस मार्क को आगे की साइड को लेके जाएंगे। ये इस तरह से मार्क होगा। ये जो हम मार्किंग कर रहे हैं ये हम सीधे पार्ट में मार्किंग कर रहे हैं, आपको भी ये सीधे पार्ट में मार्किंग करना है। अब हम अपना वेस्ट पार्ट लेंगे तो जो हमारा आर्महोल्स है वहाँ से हमने वेस्ट पार्ट सेवन इंच ले लिया, सेवन इंच पे मार्क कर लिया। इस तरह से अगर आप शोल्डर से देखेंगे तो यहाँ पर फिफ्टीन इंच आएगा। अब हम अपना हिप साइज़ लेंगे तो हिप साइज़ यहाँ से ले लेंगे तो ये वाले मार्क को कट कर लेंगे कि यहाँ पर तक हमारा वेस्ट है। अब फाइव इंच यहाँ से हम लेंगे, ये हमारा हिप साइज़ हो जाएगा। हिप का यहाँ पर हम वन फोर्थ ले लेंगे तो वन फोर्थ हमने यहाँ पर ले लिया इलेवन इंच, इलेवन इंच पे यहाँ पर हमने मार्क कर लिया। ये मार्क हम वेस्ट तक के मिला देंगे। अब आप ऊपर से मैं आपको दिखा दूँ, हिप साइज़ यहाँ पर आ रहा है ट्वेंटी इंच, तो ट्वेंटी इंच पे ही यहाँ पर मार्क करना है। अगर आप यहाँ आर्महोल से देखेंगे तो यहाँ पर ट्वेल्व इंच आ रहा है। तो ये इस तरह से यहाँ तक कि आपको कट लगा लेना। ये जो सिलाई लगेगी हमारी फिटिंग की वो सिर्फ यहाँ तक लगेगी। इस वाले मार्क को हमें राउंड stitching, राउंड मार्किंग नहीं करना है क्योंकि यहाँ पर हम कोई stitching करने वाले नहीं है, सिर्फ हमने फिटिंग का मार्क किया है। अब इसी फैब्रिक को हम इस तरह से उल्टा साइड करेंगे और ये जो हमारे मार्क किए हुए हैं इसको पूरा कपड़े बराबर करने के बाद इस तरह से कपड़े पे ऐसे ऐसे हाथ करेंगे तो जो भी मार्किंग हमारी की हुई है वो दूसरी साइड पे भी आ जाएगी। तो यहाँ पर हम मार्क कर लेंगे दूसरी साइड पे भी। ये इस मार्क को हम यहाँ पर डार्क कर लेंगे। यहाँ तक कि सिर्फ हमें सिलाई लगानी है। तो आप चाहें तो ये आर्महोल्स का मार्क करें, नहीं तो नहीं करें। जो हमारा फिटिंग वाला मार्क होता है सिर्फ हमें उसे ही करना होता है। और ये चीज़ आप ख्याल रखिएगा, जब आपका कपड़ा आप लेंगे तो कपड़े का जो सीधी साइड होगा उसी तरफ ही ये मार्किंग होगी।
जब ये वाले पार्ट में मार्किंग हो जाएगी तो मैंने एक कपड़ा लिया है, उस पर पेपर पेस्टिंग पेस्ट कर लिया है। ये मैंने बारह इंच का लिया है और इस साइड से भी यहाँ पर मैंने दस इंच का लिया है। इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे लंबाई से, जो हमारी लंबाई हमने बारह इंच ली है उसको पहले फोल्ड करेंगे, फिर उसके बाद इसको फिर फोल्ड करेंगे दूसरी साइड से। तो जो बंद वाला साइज़ होगा वो शोल्डर्स की तरफ रखेंगे, जो कपड़े का खुला वाला पार्ट होगा वो हम नीचे की साइड को रखेंगे। तो जहाँ पर हमारा नेक पार्ट आएगा उस पार्ट में हमें इस कपड़े को रखना है। अब हम इसका नेक की ब्रॉडनेस ले रहे हैं तीन इंच और यहाँ से ऊपर की साइड से भी हम यहाँ पर साढ़े चार इंच ले रहे हैं। तो इस बॉक्स को हम ये रेडी करेंगे और फिर ये बॉक्स के अंदर हल्का सा यहाँ पर राउंड कर देंगे तो ये हमारा राउंड नेक रेडी होगा। तो इस वाले पार्ट में हम यहाँ पर देख लेंगे वन इंच पे होना चाहिए, वन हम वन पॉइंट वन ले रहे हैं, ये सवा इंच होता है। तो इसी तरह से इस पार्ट को हम कटिंग कर लेंगे। सिर्फ हम नेक इस तरह से ये देख लीजिए, ये हमारी काफ्तान और नेक वाला पार्ट दोनों साथ में कटिंग हो जाएगा। ये देखिए हमने ये पार्ट दोनों कटिंग कर लिए। अब ये वाले कपड़े हटाने के बाद इसके बाद वाला जो पार्ट है उसको भी हम यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। ये वाला पार्ट हमारा कटिंग हो गया। ये हमारा राउंड नेक हो गया, जो कि हमारा बैक और फ्रंट दोनों साथ में ही नेक कटिंग हो गया है। इसी तरह से हमारा काफ्तान में भी ये नेक वाला पार्ट कटिंग हो गया है। अब हम इसको रेडी करेंगे बनाना। ये इस तरह से देखिए ये नेक है हमारा और ये लगेगा यहाँ पर। तो इस तरह से इसे पहले रखेंगे, सीधी साइड से इसे नहीं रखेंगे क्योंकि हम यहाँ पर नेक जो रेडी करेंगे उसमें वो हम ऊपर की साइड में फैब्रिक को लेके आएंगे, तो उल्टी साइड रखना है। मैंने सिर्फ रख कर आपको दिखाया है ये कैसे यहाँ पर stitching होगा। एम्ब्रॉयडरी करने के लिए ये हमने एंकर का धागा ले लिया है। इसको हम बॉबिन में यहाँ पर फिल कर लेंगे पूरा, पूरी बॉबिन में। फिर बॉबिन केस लेके इसको जैसे धागे को निकालते वैसे निकालने के बाद और अपनी मशीन में से फिट कर लेंगे और फिर इस तरह से यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। तो जो एम्ब्रॉयडरी है वो हमारी वो नीचे की साइड को आएगी। नॉर्मली जैसे हम सिलाई लगाते हैं वैसे ही हम सिलाई लगाएंगे इस तरह से, और गैप देते हुए पूरे पार्ट में यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। आप लोग मेरे video को पूरा लास्ट तक देखिएगा क्योंकि हमने लास्ट में यहाँ पर एम्ब्रॉयडरी करना भी बताया है स्टेप बाय स्टेप को। आप लोगों को वो एम्ब्रॉयडरी अगर देखनी हो तो पूरा video लास्ट तक प्लीज़ देखिएगा। और मेरा video अच्छा लगे तो साथ में मेरे video को Like भी कर दीजिए और साथ साथ में चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए जो कि अभी तक नहीं किया हो आप लोगों ने। और साथ में बेल बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप लोग video देख सकें।
यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से ये इस वाले पार्ट में फोर लाइन रेडी करी हैं, जो कि आप देख रहे हैं। यहाँ पर मैंने फोर लाइन यहाँ पर मैं चला रही हूँ मशीन से। ये देखिए इस तरह से ये हमारी एम्ब्रॉयडरी हो गई। अब हम यहाँ पर अपनी लेस ले लेंगे। लेस का हम ये वाला पार्ट लेंगे तो उल्टे वाले पार्ट से हम लेस को रखेंगे और यहाँ पर हम इस वाले पार्ट में सिलाई लगाएंगे। बिल्कुल जो लेस का बिल्कुल पार्ट आप देख रहे हैं इस तरह से इस वाले पार्ट में यहाँ पर सिलाई लगाना है, जहाँ पर हल्की सी लेस का जो मोती टाइप्स बने हैं उसको आपको बाहर के साइड को रखना है। अगर आप कोई भी लेस लगाते हैं तो उसमें भी आप इस तरह की अगर लेस लेंगे वो इस तरह की नहीं भी मिलती है तो आप जो भी लेस लेंगे तो आपको इसी तरह से लगाएंगे तो इजी तरीके से लग जाएगी। अब यहाँ पर हम अपना नेक ले रहे हैं तो नेक को भी हम यहाँ पर उल्टी साइड से हमने रखा है नेक वाला पार्ट और यहाँ पर सिलाई लगा लें। एक सिलाई हम अब ऊपर की साइड से यहाँ पर लगा रहे हैं। अब नेक को हम ऊपर की साइड को पलट लेंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पर देखिए हमारा नेक हो गया है रेडी। अब हम अपना ये वाला पार्ट लेंगे जहाँ पर हमने अपना नेक रेडी कर लिया है। अब ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हैं साइड वाला, इसको फोल्ड करते हुए हम अपनी ये वाली लेस ले लेंगे। तो जो हम पूरे चारों साइड यहाँ पर लगाएंगे इस तरह से लगानी है। ये इस तरह से ये पूरी लेके जानी है और यहाँ तक घुमाते हुए इसको पूरे पार्ट में हम ये वाली लेस को लगा लेंगे। यहाँ पर देखिए हमने लेस को पूरी लगा लिया हुआ है और नेक भी हमारे यहाँ पर रेडी है। अब मुझे क्या करना है, ये वाला पार्ट जो है ये टू पार्ट है, ये हमारा सीधा पार्ट है और ये वाला पार्ट हमारा उल्टा है। तो जो सीधा वाला पार्ट है वो अंदर की साइड को रखेंगे। उल्टा वाला पार्ट रखने के बाद इस वाले पार्ट को हम फिर से फोल्ड पार्ट में कर लेंगे। यहाँ पर देखिए हमने फोल्ड पार्ट में कर लिया है। अब हमें यहाँ पर फिर से मार्किंग करनी है जहाँ पर हमें अपनी डोरी को अटैच करना है। अब इस तरह से शोल्डर्स की साइड से अपनी इंची टेप को रखेंगे और वेस्ट पार्ट हम यहाँ पर देखेंगे। तो वेस्ट पार्ट हमने यहाँ पर 15 इंच लिया था, तो 15 इंच ही यहाँ पर हम इस तरह से मार्क कर लेंगे। यहाँ पर हमारे मार्किंग जो बैक साइड में, जो फ्रंट साइड में थे और वो हमारे दिख रहे हैं, तो हम उसी तरह से यहाँ पर कर लेंगे। अगर आपके ये कपड़ा ज़्यादा वैसा हो, नहीं मार्किंग दिख रही हो, तो आप क्या, आपको क्या करना है कि फिर से मार्किंग बैक साइड में कर लेना है। अब ये वाले पार्ट का हम यहाँ पर सेंटर देखेंगे, जो वेस्ट पार्ट का यहाँ पर सेंटर आ रहा है वो हम इस साइड में लगा लेंगे, मार्क कर लेंगे। यहाँ पर हमें डोरी को जो सीधी साइड से निकालना होता है तो इस साइड से यहाँ पर हम निकालेंगे। यहाँ पर देखिए कपड़े को इस तरह से पूरा पहले हम सीधा कर लेंगे तो ये वाला पार्ट जहाँ पर मैंने मार्क किया था, उस वाले पार्ट में हम एक, इस, ये देखिए, ये सीधे के साइड भी हमारा आ रहा है। ये देखिए, सीधे के साइड पे हम यहाँ पर फिर से मार्क कर लेंगे। तो ये मार्क जो होगा वो हमारा दोनों साइड हम यहाँ पर लगा लेंगे। फिर उसके बाद हम यहाँ पर एक छोटा सा फैब्रिक कट कर लेंगे जिस पे मैंने पेपर पेस्टिंग कर रखा है और इस वाले पार्ट को इस तरह से पकड़ते हुए अब यहाँ पर हम कांच को रेडी करेंगे। ये देखिए हम यहाँ पर कांच बना रहे हैं। आप चाहें अगर आपके पास इस तरह की मशीन नहीं अवेलेबल है तो आप नॉर्मल सी सिलाई लगाकर कपड़े को उल्टी साइड को फोल्ड कर सकते हैं। हमने यहाँ पर ये कांच को रेडी किया है। इस तरह से ये कांच हो जो बनता है मशीन से, उसको स्टिच ओपनर से ये कट कर लेते हैं। अगर आपको ये कांच का video पूरा चाहिए तो आप मेरे, मैंने शॉर्ट video डाला है तो आप उसको देख सकते हैं। तो ये कांच आप इस इजी तरीके से इस मशीन से बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से कांच भी रेडी कर लिया है और कपड़े को हमने पूरा ओपन कर रखा है। तो जो हमारा कांच वाला पार्ट है उस साइड से, उस पार्ट से हम यहाँ पर हमारा जो वेस्ट पार्ट था हमने टेन इंच ही लिया था, आपको मैंने दिखाया था। तो ये वाला पार्ट क्योंकि टेन इंच इसलिए लिया था हमने क्योंकि हम, हमें यहाँ पर गैदरिंग आ जाती है जब हम डोरी को रेडी करते हैं तो वो खींचकर हमारा वेस्ट पार्ट अपने आप ही पूरा हो जाता है। चेस्ट और वेस्ट हमारा ट्वेंटी इंच है तो टेन यहाँ पर वेस्ट में हम ट्वेंटी इंच पे इस तरह से मार्क करें। मैंने टेन इंच एक साइड मार्क किया, जैसे कि आप देख रहे हैं हमने जो जहाँ पर काज रेडी किया है उसका टेन टेन इंच एक एक साइड पे हमने दोनों साइड पे ले लिया, टोटल ट्वेंटी इंच हो गया, ठीक है। तो ये वाले पार्ट को हम जहाँ तक कि हमारा चाक आ रहा वो काज मैंने बनाया है उस वाले ऊपर की साइड से हमने ये वाला पार्ट मार्क किया, ठीक है। जो जब हम इस तरह से सीधा मार्क अगर हम जब ड्रॉ कर लेते हैं तो जब हम जो यहाँ पर पट्टी लगाएंगे, स्ट्रिप को रेडी करेंगे तो वो बहुत ही अच्छे से लग जाती है। तो इसी तरह से हल्का सा गैप देते हुए मैंने करीबन मैंने ये गैप ये काज हमारा बिल्कुल पौना इंच का है, उस उतना ही गैप देते हुए ये लाइन हमने यहाँ पर ड्रॉ कर ली। अब ये एक स्ट्रिप cutting करी है हमने, ये भी हमने ट्वेंटी इंच की ली है, ठीक है। तो इस वाली स्ट्रिप को हम जब दोनों साइड से सिलाइयाँ लगाएंगे तो ये दोनों साइड से छोटी हो जाएगी। तो छोटी हो जाएगी इसलिए क्योंकि ये वाला पार्ट, ये देखिए हमने दो हैं, फ्रंट और बैक दोनों साइड में यहाँ पर करने के लिए, ठीक है। ये वाला पार्ट जब हम यहाँ पर रेडी करेंगे तो दोनों साइड से हमें इसका जो मुंह वाला होता है जहाँ से डोरी निकालेंगे वो कम रहेगा। तो जब हम अपने फिटिंग वाले पार्ट में stitching करेंगे तो ये वाले पार्ट में हम यहाँ तक के डोरी को आ, लगाएंगे, ये वाला मार्क कर लेंगे, ठीक है। सिलाई हमारी ट्वेंटी इंच पे लगेगी और जो हमारी डोरी आएगी, जो डोरी वाला पार्ट स्ट्रिप है उसको हम थोड़ा सा अंदर की साइड को रखेंगे। वो इसलिए क्योंकि जब हम सिलाई लगाएंगे तो वो उसमें दबनी नहीं चाहिए क्योंकि हमें यहाँ से डोरी को निकालना है। तो जब आगे आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा मैं क्या चीज़ बोल रही हूँ। इसी तरह से हम ये बैक वाले साइड में भी मार्क कर लेंगे। तो इस वाले पार्ट को भी हम देख लेंगे कि इसका सेंटर कहाँ पर आ रहा है, फिर हम ये वाले पार्ट में मार्क करेंगे।
ये इसका सेंटर मैंने देख लिया, जहाँ तक कि हमारा कांच था उसी को हमने बैक साइड में पेस्ट किया और वहीं से हम यहाँ पर टेन इंच वन साइड पे, टेन इंच वन साइड पे, इस तरह से दोनों साइड पे टेन इंच लेते हुए ये मार्क कर लेंगे। जैसे कि मैंने फ्रंट पार्ट में किया है उसी तरह से हम ये बैक पार्ट में भी मार्क करेंगे। ये दोनों मार्क को हम इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पर ये देखिए, ये बैक साइड की हमारी स्ट्रिप है, इसको हम यहाँ पर रेडी करेंगे, ठीक है। इसको भी हल्का सा जब हम सिलाई लगाएंगे तो ये यहाँ तक आ जाएगी सिलाई लगने के बाद। तो ये मैंने मार्क कर लिया ताकि बिल्कुल भी इधर उधर नहीं होनी चाहिए। अगर आप ये चीज़ ध्यान नहीं देखते हैं तो क्या होगा, बैक साइड में ऊपर और फ्रंट साइड में नीचे हो जाएगी। तो ये चीज़ आपको अच्छे से ध्यान देते हुए इसको लगाना है। अब यहाँ पर देखिए, इस वाले पार्ट को इस तरह से फोल्ड फोल्ड करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे इसे। ये जहाँ पर हमने मार्क किया, अपनी स्ट्रिप को इस तरह से कपड़े को फोल्ड करते हुए यहाँ पर एक साइड में पहले सिलाई लगाएंगे। ये वाले पार्ट में जब सिलाई लग जाएगी, इसी तरह से दूसरी साइड में भी हम सिलाई लगा लेंगे। ये इस तरह से ये वाली स्ट्रिप को हम रेडी कर लेंगे। इसी तरह से बैक साइड में भी कर लेंगे। ये देखिए, हमने ये फ्रंट पार्ट में लगा लिया, ये इसी तरह से हमने बैक पार्ट में लगा लिया, ठीक है। दोनों यहाँ पर हमने स्ट्रिप को रेडी कर लिया है। अब ये वाला पार्ट हम इस तरह से फोल्ड करते हुए सीधी सीधी पार्ट में कर लेंगे कपड़े को। अब हम अपने कपड़े को यहाँ पर हमने मार्किंग करी थी फिटिंग वाली, अब वहाँ पर हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे, ठीक है।
और जो हमारा।
तो इसी एक साइड में हमने यहाँ पर मार्किंग करी, इसी तरह से मैंने दूसरे साइड में करी, जो कि आप लोगों को ये मार्क दिख रहा है। इसी मार्क पर हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। ये मार्क जहाँ पर हमने किया, आर्मोल से आपको ये सिलाई लगानी है। ये देखिए, इस तरह से लगानी है और फिर यहाँ हिप तक के ये सिलाई को लेके आना। बाकी नीचे तक के आपको ये पूरी सिलाई नहीं लगानी, सिर्फ हिप तक के लगानी है। ये एक साइड में हमने सिलाई लगा ली, इसी तरह से हम दूसरे पार्ट में भी, दूसरी साइड भी सिलाई लगा लेंगे।
बस सिर्फ यहाँ तक आपको सिलाई लगानी है और फिर सिलाई को रोक लेना है। यहाँ पर हमने दोनों साइड में सिलाई लगा ली है। अब हम अपनी डोरी ले लेंगे। तो यहाँ पर हमने डोरी को बना लिया हुआ है पहले से। ये डोरी जिस कलर की मैंने लेस ली है उसी तरह की मैंने डोरी बनाई है, तो आप भी जिस कलर की लेस लेंगे उसी कलर की यहाँ पर डोरी को बनाइएगा, ठीक है। अब ये वाला जो काज वाला पार्ट है उसी के अंदर से हम इस डोरी को डालेंगे। ये डोरी जब यहाँ तक ले आए, यहाँ तक के हम ले आएंगे अपना सेफ्टी पिन, और पीछे की साइड से हम आपको दिखा देते हैं ये वाला पार्ट जो है ये सेफ्टी पिन बाहर की साइड को आया, इसी साइड से हम इस दूसरी साइड पे बैक साइड में ले जाएंगे। तो ये वाला पार्ट आप देखिए इस तरह से अपने सेफ्टी पिन को निकालेंगे जहाँ तक कि हमने आ, ये इस स्टेप को रेडी किया था। अब इसी साइड से हम इजी तरीके से ये दूसरी साइड भी हम ये वाला पार्ट ले जाएंगे। ये हमारा एक साइड हो गया, ये दूसरी साइड है। अब जब बैक साइड में पूरी डोरी हो जाएगी तो इसी को हम फ्रंट पार्ट में ले आएंगे, फ्रंट वाले पार्ट में। अब जब यहाँ तक के काज है हमारा वहाँ तक की डोरी आ गई और ये ऊपर की साइड को हम ये लेके आएंगे और डोरी को बाहर की साइड को निकाल लेंगे। ये इस तरह से बाहर की साइड को ये निकालना है। अब डोरी को पूरा खींचकर पूरे एक बराबर कर लेंगे। ये बैक साइड में हमारा डोरी वाला पार्ट है और इस तरह से ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट होगा। ये फ्रंट वाला पार्ट है, इसको इस तरह से खींचते हुए अपना जो वेस्ट वाला पार्ट है वो अपने आप ही हो जाएगा, क्योंकि हमने आपको पहले ही बताया था वेस्ट पार्ट हमें लूज़ रखना है। ये इस तरह से डोरी से आप कम ज़्यादा अपना वेस्ट वाला पार्ट कर सकते हैं। और ये डोरी को यहाँ पर हम पूरा इस तरह से बांध देंगे। काफ्तान रेडी करने के बाद हम यहाँ पर एम्ब्रॉयडरी करेंगे। तो मैंने एम्ब्रॉयडरी फ्रेम ले लिया है और जो हमारा शोल्डर्स वाला पार्ट है वहाँ पर हमने फ्रेम को लगा लिया है। अब यहाँ पर हम अपने फ्लावर को इस तरह से ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर मैंने फ्लावर को ड्रॉ कर लिया है। अब अपना धागा ले लेंगे तो इस धागे से यहाँ पर एम्ब्रॉयडरी बनाना स्टार्ट करेंगे। ये मैं जिस तरह से दिखा रही हूँ आप इसी तरह से ये एम्ब्रॉयडरी को बना सकते हैं। यहाँ पर मैं इस तरह से बहुत इजी होता है ये बनाना। ये मैंने कुछ वाइट कलर्स का अंदर की साइड में वर्क किया है और ये मैं येलो कलर का यहाँ पर इसकी पत्तियाँ रेडी कर रही हूँ। ये भी बहुत इजी से होते हैं, बस आप इसको देखते जाइएगा, इजी तरीके से ये आप बना सकते हैं फ्लावर्स।
यहाँ पर ड्रेस हो गई है हमारी रेडी। काफ्तान का लुक कुछ इस तरह से आएगा जैसे कि आप देख रहे हैं। ये देखिए, ये हमारी डोरी है। डोरी को आपको इस तरह से और बनाना है। ये इस तरह से आप डोरी भी किसी तरह से भी फ्लावर तरह से बना सकते हैं। मैंने इस तरह से आपको बनाकर बता दिया है कि कैसे ये लगानी है, ठीक है। और ये हमारा neck design है। ये हमारे वहाँ पर हमने एम्ब्रॉयडरी करी थी, ये एम्ब्रॉयडरी का डिज़ाइन है। तो अगर आप लोगों को मेरा video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे video को Like कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। Thank you for watching my video.
बस ठीक। थोड़ा सा दूर जाके दिखा दो पूरा। ठीक अब ओके बंद करें ना?